लेंगे लेँन के अगर बात करें दोमतीपों के I speech पर average first inning ये दो सोब यहाँ पर 150 रण average first inning या और average 2 inning कि बात करें तो lan 37 run है उन 37 run ये दो सा अब तक highest score है और IPL में अब तक highest score स्कोर इस defendant score की बात कर दो 129 है last five matches की बात कर लेते हो तो इस वाका आपकी screen की उपर नज़र आ रहे last five matches जहां पर Mumbai Indians की टीम ने अपने last five T20 matches में तीन matches में शिकास तो और दो में कामयाभी आसिल हुई इनके लावा Kolkata की बात करें तो तो दो जैदो जैदो कामयाभी आसिल हुई है Kolkata नाइट राइडर्स की टीम ने टास जीता पहले किया बॉलिंग करने का फैसला और मॉंबाइ इंडियन्स की टीम को पहले बाटिंग करने की दावा थे इस से पहले भी 200 कोलकत्ता और मॉंबाइ इंडियन्स की दरमाइन जब मैच कहले गया IPL 2021 में जहां पर मॉंबई इंडियन्स की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 152 रन बनाये थे और कोलकत्ता की टीम को 142 रन पर आउट किया था तो 10 रन से मॉंबई इंडियन्स की टीम ने जहें दोस्तों ये मुकाबला अपनी नाम किया था और आज देखते हैं कि मॉंबई इंडियन्स की टीम पहले बैटिंग करते हुए कितना स्कोर यहां पर बनाने में कामयाब होती है तो हमारे साथ रहिए जितने भी दोसिस वकमारे साथ जुड़े हुए हैं और बहुत बहुत शुक्रिए है आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए DC की साथ दोनों टीमों की प्लेंग लेवन यहाँ पर आपके सामने है जहाँ पर कॉलकटे की टीम ने टॉच जी आर की टीम ने आपर टॉच जीता और पहले बालिंग करने का फैसला कि हम मुंबए इंडियन्स की टीम को पहले बैटिंग करने की जो है दोस्तों यहाँ पर दावत दी गई है जहाँ पर मॉंबई इंडियन्स की टीम की प्लेंगी लेवन में आपको कुइंट इंडी कॉक, विकिट कीपर के कमाल के लिफ्ट हैंड बैट्समें आपको नज़र आएंगे जहाँ पर कमाल की बलेबाज है कुइंट इंडी कॉक, पहले नमबर पर आपको कुइंट इंडी कॉक यहाँ पर नज़र आएंगे उसके लावा अगर सैकिंड नमबर की बात करें तो सैकिंड नमबर पर आपको यहाँ पर रोहित शर्मा जो कमाल की बलेबाज है वो आपको यहां पर नजर आ सकती है इनके लावा अगर बात करें दोस्तों यहां पर तीसरे नमबर तो तीसरे नमबर पर आपको यहां पर सुरिया कुमार यादो जो है दोस्तों वो प्लेंग 11 का यहां पर इसा है और अब तक 109 मैचिस जो है दोसो वो खेल चुके हैं तो प्लेंग 11 का इसा इनके लावा इसान किशन कमाल के बल्लेबाज इस वक्त आपको देखने को नज़र आएंगे इसान किशन जो है दोसा अब तक 57 टी 20 मैचिस कहल चुके हैं और कमाल की बल्लेवाज है दोसो इशान की सन और इस मुकाबले का यहाँ पर इसा इनके लावा अगर बात करें तो सोवाब बर्तियोवारी आपको देखने को नज़र आएंगे जो कमाल की बल्लेवाज है और इस मुकाबले का इसा है राहुल चाहर आपको नज़र आ सकते हैं प्लेंग 11 में यहां पर मुंबाइ इंडिन्स की जानिब से इसके साथ जिस्पित बुम्रा आपको नज़र आएंगे जो अब तक जिस्पित बुम्रा काफी जबर्दस बॉलर हैं और अब तक सोटी ट्वेंटी मैचेस खेल चुके है तो जिस्पित बुम्रा जब दोस्तो वो मुंबाइ इंडिन्स की जानिब से प्लेंग 11 का इसा इनके लावा ट्रेंड बॉल्ट आपको नज़र आएंगे जो कमाल की बल्लेवाज है दोस्तो तो ट्रेंड बॉल्ट जब दोस्तो वो प्लेंग 11 का इसा है यहां पर कमाल की ब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कॉलकता नाइट राइडर्स की प्लेंग इलेवन तो कॉलकता नाइट राइडर्स की टीम ने टोच जीत कर पहले बालिंग करने का फैसला किया जहाँ पर कॉलकता नाइट राइडर्स की टीम में आपको नजर आ सकते हैं शुबाम गिल कमाल की बल्लेबास है दोस्तों वह यहां पर ऑपनिंग बल्लेबादस इन Magylar आप को दिखाए देगे इंगे इन दिक साथ विंक के तेश लेयर आपको यहां पर विंकटेश लेयर आपको देखने को मिलेंगे बॉलर की दोर पर राहुल C वा जो यह दोस्तों वा यहां आपक आपको लेफ्ट राइट हैंड बाटसमें और विकेट कीपर के फराइस से निजाम देते हुए इस प्लेंग 11 में नज़र आएंगे अंडर रसल की बात करें तो दोस्थो वो आल रोंडर है कमाल की आल रोंडर है वो इस प्लेंग 11 का इसा है सुने इल्माराइन आपको इस प् दुखे तो वो इस प्लेंग 11 का इसा होँए इनके लावा यहाँ पर पर प्रफासीद करिließना आपको आपको यहाँ पर नज़र आएंगे जो सर्माल के दोसो बॉर्लर हैं वो इस प्लेंग 11 का इसा है कि comics आर की टीम की जाने से इन के लावा वरू रहन चकर वर्त ही जह हैं दोसो इन के लावा अगर बात करें दोसो इन के सिपिचze पर ऐभरीными फर्स इनिंग सोब सब्सक्राइब कर "'ीष के करें है इस पिचछ सकती हैं में तो इस स्वेच पर 247 रंगी यहींद देफेडने सकॉर है और आप अप तक इस स्वेच सQUी स्वेग Guiq आप कि लीने में, इनके यहींद श्लीट स्कॉर हैं, यहींड याफ़ banking की बात ब anticipator 2back कामयाभी हासिल हुई इनके लावा कॉलगत्ता की बात करें तो दोसो उनोंने लास जो 5 मैचेंज में स्मय 3 शिकस तर 5 कामयाभी शिकस तर 2 मैचे back head in dr welt this game just and 7 kicking 0 1-2 तुम्बयरों की रिवन एनकी स्क्रिंग आप है जहांँ पर मॉंबफ़ ट्राइडर्स इस आज का मैच कहले जाएगा कॉलकतान नाइट्राइडर्स की टीम Japanese ने टास जीता पहले किया बॉलिंग करने का फैसला और मॉंबफ़ ट्राइडिंस की टीम को पहले बाटिंग करने की दावा थे इस से पहले भी दोसों कॉलकत्ता और मुंबई इंडियन्स के दर्माद जब मैच कहला गया IPL 2020 में जहां पर मुंबई इंडियन्स की टीम ने पहले बाटिंग करते हुए 152 रन बनाई थे जितें भी दोसी सों खमार साथ जड़े हुए हाँ और बहुत बहुत शukरिया आप सबी का हमार साथ जड़ने कलिए तैसी की साथ दोनों टीमों के प्लेग इंडियन्स के टीम ने अपर टॉश जीता और पहले बालिंग करने का फैसला किया जहां पर कमाल की बलेबाज है कुइंटेंडी कोग का पहले नमबर पर आपको कुइंटेंडी कोग यहां पर नज़राएंगे उसके लावा अगर सैकिंड नमबर की बात करें तो सैकिंड नमबर पर आपको यहां पर रोहित शर्मा जो कमाल की बलेबाज है वो आपको यहाँ पर नज़र आ सकती है इनके लावा अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर तीसरे नमबर तो तीसरे नमबर पर आपको यहाँ पर सुरिया कुमार यादू जो दोस्तों तो दोस्तों इसी की साथ लेर बिल्कुल तायार है ग्राउंड में आने के लिए और बड़ा मुकाबला जहां पर मुंबर इंडियन वोर्सिज खेला जाएगा आज का मैच के के आर की टीमों की दर्मान और बहुत ही जबरदस किसम करें दोस्तों आज का यह मैच होगा बड़ मैच जे दोस्तों वो कौनसी टीम यह मुझे लगता है मुंबर इंडियन्स की टीम यह मुकाबला जे दोस्तों वो जीतने में यहां पर काम्याब होगी मुंबर इंडियन्स के पास काफी जे दोस्तों स्ट्रॉंग बैटिंग लाइनप है तो वो इस मुकाबले के जे दोस् हैं प्र ताइम सिहरे लिए पर फिर के साथ और डिघव TOP नरे रही री दोस्तों रह Look मॊंबई इंडियंस की टीम की प्लेंग एन ईलैवन हुआ वाश से-को पर एक स्क्रीन की उपर है रुहे च्रमा इसके लावा आपको मिलेंगे कुट जिकाए चाहल आपको इस मुकाबले करणल पांडिया आपको इस मुकाबले में देखने को मिलेंगे चुल कता नाइट राइडर्स की प्लेएर्ड जो ग्राउंड में इंटर हो चुकी है और वो आ चुके हैं ग्राउंड में इस ओक फिल्डिंग जो दोसो इस ओक खड़ी करने के लिए इस ओक यहाँ पर जो मॉर्गन है दोसो वो इस ओक यहाँ पर मौजूद है और इसी की साथ मॉंबई इंडियन्स की जानब से जो दो ओपनिंग बले बाद आएंगे वो यहाँ पर आपको रोहित चर्मा देखने को मिलेंगे और उनकी साथ कुइंटन डी कॉट जो दोसो वो यहाँ पर आपको आपको आपनिंग करने के लिए बले बाद जो दोसो यह दोनों मिलेंगे लेकिन इसी की साथ बॉलिंग साइट की बात करें दोसमें यहाँ पर सुभाम गिल और बागी तमाम प्लेयर जो है दोसो एविन मॉर्गन और लोगी फिर गोसन इसी की साथ यहां पर करिशना सुनेल नाराइन इसी की साथ कार दिनेश कार्थिक वो ग्राउंड के अंदर आ चुकी हैं और बस मुकाबले की जो शुरुआ थे दोसो वो यहां पर होने वाली है लेट सी देखते हैं कौन सी टीम या आच के मुकाबल अपनी नाम करती है वीडियो पर पहली मरता है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजे दोस्तों और चानल पर नए है तो चानल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे इस वग दोने टीमों के जो प्लेयर है दोस्तों वो इस वग ग्राउड में आने के लिए त्यार है स्रेफ फॉर्सिफ जो टाइम रहे गया है दोस्तों वो आपकी स्क्रीन की उपर है पांच मिनट का टाइम रहे गया है लेकिन पांच मिनट से पहले ही दोस्तों यहाँ पर जो कोलकत तनायक ट्राइडर्स की प्लेयर है वो यहाँ पर ग्राउंड में आ चुके हैं जहाँ पर क प्रिशना आपको देखने को नज़राएंगे। इनके लावा यहाँ पर जिस्पित पुम्रा यहाँ पर आपको नज़राएंगे जो दुसरे टीम है कॉलकत्तन, मॉमबाई इंडियन्स के टीम में, इसी के साथ यहाँ पर ट्रेंड भॉल्ट आपको देखने को यहां पर दूसरी टीम की जहां पर फिल्डिंग की बात करें तो फिल्डिंग की लिए इस वाँ पर शुबहाम गिल आ चुके हैं ग्राउंड के अंदर इसी के साथ लेर आ चुकी है नितेश रान आपको देखने को मिलेंगे इनके लावा राहुल आपको मिलेंगे इनके लावा जो एंडुर रॉसल है दोस्तो वो इस मकाबले के प्लेंग 11 का है इनके लावा एविन मॉर्गन भी आ चुके है दोस्तो ग्राउंड के अंदर इसी के साथ आपको देखने को मिलेंगे दिने शकारतिक जो विकिट कीपर के फराइस सर अंजाम देंगे और दिने शकारतिक जो भी ग्राउंड के अंदर जो यहाँ पर आ चुके हैं इनके लावा सिर्फ और सिर्फ तीन मिनट का जो लगबग टाइम रह गया है और तीन मिनट के अंदर मुकाबले की जो शुरुआ थे दोस्तों वो यहाँ पर होने वाली है तीन मिनट और कुछी साकिंड का जो यहाँ पर टाइम रह गया है इस वका सुभाम गिल है इन टीम में जहां पर आपको नज़राएंगे दोस्तों यहाँ पर केकी आर की टीम के जानिब से सुभाम गिल जो कमाल के बल्लेबाज है इनके साव विन इक्तेश आपको नज़रा इनके लावा नितेश रान आपको नज़राएंगे जो कमाल के बल्लेबाज है दोस्तों इसी की साथ यहाँ पर राहुल आपको नज़राएंगे एंडरो असलार रोंडर की तोर पर इस प्लेइंग इलेवन का इसा इनके लावा एविन बॉर्गन आपको नज़राएंगे इ पर असी डे-कρίशना जेदोसो वो इस प्लेंग 11 का जेदोसो यहाँ पर केके आर्के टीम के जानिब से हिजा है इंकि अलावा अगर बात करें दूसरी टीम की तो दूसरी टीम यहां पर रोहित शर्मा आपको देखने को मिलेंगे कुइंटन डी कोग जो इस वक्त आपनिंग बले बाज ये दोनों आएंगे और यहां पर आपनिंग की जो फराइज है वो असन इंजाम देंगे सोरिय कुमार यादियो आपको देखने को मिलेंगे किशान किशान आपको देखने को मिलेंगे तो टाइम ओचुका है सिर्फ दो मिनट और कुछी साकिंड का जे दोसो यहाँ पर टाइम रहे गया है मैच स्टार्ट होने में मैच स्टार्ट होने में दो मिनट और कुछी साकिंड का यहाँ पर टाइम रहे गया जहां पर आपको देखने को मिल सकते हैं केके आर वर्सिज मॉंबाइ इंडियन्स के दर्मान आज का ये मुकाबला मॉंबाइ इंडियन्स और केके आर के दर्मान जे दोसो आज का ये मुकाबला आपको देखने को मिलेगा जहां पर यह तस्वीर आप देख सकते हैं दोस्तों इस वाकि यह तस्वीर आप देख सकते हैं दोस्तों मुंबई इंडियन के जानिब से जहां पर रोहित शर्मा खड़े है और इनके साथ एक और प्लेयर जे दोस्तों वो खड़े है ग्रावन में आच्छी हैं इसक प्लियर और इसके साथ एक और तस्वीर यहाँ पर आपके साथ शेयर करें इस वाकि ये भी तस्वीर आपकी सांस्क्रीन क्यू पर आ रही है जहां पर प्लेयर चे दोसों वो ग्राउंड के अंडर इंटर हो चुके है और मकाबले की जी शुरुआत है वो यहां पर होने वाली है सिर्फ एक मेट का आपको वेट करना पड़ेगा मकाबले की शुरुआत होने लगी है सिर्फ एक मेट के अंदर इसी के साथ यहां पर मकाबले की शुरुआत एक मेट के अंदर होने वाली है दोसों क्या लगता आप दोसों को कौन सी टीम यह मकाबला विन करेगे आपनिंग बल्लेबाद यहाँ पर रोहिच्छमा और इसी की साथ यहाँ पर जो नेक्स प्लेयर आपको देखने को मिलेंगे वो यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं स्रिफ और 50 साइकंड का टाइम रहे गया है दोस्तों स्रिफ और स्रिफ कुछ ही साकेंड का यहां पर टाइम रहे गया है मैं स्टार्ट होने में 31, 29, 28, 27, 26, इसी के साथ 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 70 इसी के साथ यहां पर 17, इसी के साथ जेदोसों यहां पर मुकाबले की शुवाज जेदोसों होने वाले 13 मेंट्स का 13 सेकिंड का टाइम और प्लेयर आचुके हैं ग्राउंड के अंदर जहां पर दोनों टीमों की जो प्लाइंग 11 है वापको स्क्रीन पर नज़र आ रही जहां पर मुकाबले की शुरूआत होने लगी है बालर यहां पर आपको देखने को मिलेंगे दोस, इसowक मकाबले की शुरुआत इससक पहली गें स्पीन बालर कौवर दिया गया है दोस थो और स्पिन बॉलर बॉलिंग करने के लिए यहां पर ग्राउंड के अंदर जो दोसों वो यहां पर आ चुके हैं इसी के साथ मुकाबले की शुरुआत और ग्राउंड के अंदर जो प्लेयर आ चुके हैं दोसों वो यहां पर आप सभी दोस्तों के सामने हैं वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल पर नहीं तो दोसो चैनल को भी सबस्क्राइब कर दीजा पहली गेन करने के लिए तायर है यहाँ पर सामने करेंगे इसक पहली गेन का सामने करने के लिए जाएंगे यहाँ पर नितेश यहाँ पर बालिंग करने के लिए आए हैं और इनके इलावा अगर बात करें दोस्तों जो नेक्स्ट आपको बालिंग बैटिंग कुईंटन डीकॉक और रोहित शर्मा यहाँ पर बैटिंग करने के लिए वो ग्राउंड में आ चुके हैं रोहित शर्मा और कुईंटन डी कॉक इसक बैटिंग करने के लिए आ चुके हैं इस और की पहली गेन और गेन सीधर जाएगी दोसो चार रंस के लिए खुबसूरत चौका पहली गेन पर आते हिए खुबसूरत चौका लगाने में काम्याब ह हैं जहां पर यह चौका लगाने में काम्याब हुए हैं दोस्तों यहां पर आपको जो इसक्रीन पर नजर आ रहा है रोहित शर्मा उन्होंने बहुत ही खुबसूरत टाइमिंग की साथ इस गेन को बांडरी के पार जोसो पहुँआने में जोसो यहां पर काम्याब हासिल कर अक्रोस किया बांडरी को चार रांस के इस और गविकेट आदे वो इस सामने करेंगे इस गेन और रोहित चर्मान आग्ली गेन को डोड़ के लिया है बहुत ही जबर्दा साला की समका मुकाबला इस और चारी है और इस और की अगली गेन सामने करने वाले हैं इस और की अगली गेन और रोहिद चर्मा ने इस गेन को मिस्ट कर दिया बहुत ही बढ़िया गेन इस वक नितेश राना की जो इस वक रोहिद चर्मा ने इस गेन को मिस्ट कर दिया फिलहाल यहां पर नितेशारा ने इस ओर की तीन गेंदे चार रण देकर कोई विकेट अब तक हासिल नहीं किया इस ओर की अगली गेंद सामना करेंगे कोईंटेंडी कोक नहीं बलके रोहिद शर्मा एक और डोट बॉल दो गेंदे तीन गेंदे मुसलसल एक चोके के बाद डोट केली है दोसो यहां पर और तीन गेंदे मुसलसल अब तक रोहिद शर्मा ने जो दोसो डोट केली है तो मंबा इंडियन्स का टीम का स्कोर इस ओर की अगली गेंद जो सामना करेंगे रोहिद शर्मा इसको केलेंगे दोस्तो डीव वीड विकेट के जानिब एक रन मिलेगा दूसरे रंस किले बागेंगे लेकिन एक रन यहां पर और पाएगा यहीं तोड़ पर एक रन मिलेगा एक रंस किमद से स्कोर जेए दोस्तो वह बढ़ता हुआ यहां पर पहला और की पांच गेंदों पर पांच ग्रिभला 251 जाएंगे किसी ग्र Like जोगफ रिंगे आग्ली फोफजों बात कर रही है नितियाशforcement और एक चोड़ के बाद और अब देखना होगा कि यहां पर इस गेंगे बाद इनके जानिब से किस तरह की शौट हमें देखने को मिलती है दोसो इस वर ग्राउन है जो है दोसो यहां पर मैच कहला जा रहा है शेत जाईदी स्टीडियम का यह मैदान है जहां पर अच का मैच कुइंटेंडी कॉग करो हिच शर्मा इस वर क्रीस जो चुका है एक और में पांच रन जहां पर रहिच शर्मा ने पांच के इंदों का सामना किया और पांच रन बनाकर इस सक यहां पर मौजूद है रहिच शर्मा ने अब तक पांच के इंदों का सामना किया जहां पर इस सक मौजूद है देखना होगा कि आगे चलकर हमें क इस प्रकार के जये दोस जैश दोस लिए बले बाजी देखने को मिलती है जहांपर 60 कुंटिंट इंडिकॉक और रहिज च्रमा जैसे कमाल की बले बाजी इस उप्र मुझे लगता है आज रहिज च्रमा और कॉंटिंडिकॉकícia कमाल की बले बाजी दिखाते हो यहांपर एक को और आज दुबारा जे दोस्तों पहले वहां पर भी पहले बैटिंग की थी रोहिद शर्मा की टीम ने और आज दुबारा पहले बैटिंग का मौका मिला है रोहिद शर्मा की टीम को मुंबाइ इंडियन्स की टीम को तो देखना होगा कि मुंबाइ इंडियन्स की टीम आज किस प्रकार की बैटिंग यहाँ पर करती है पहले इन्होंने 152 रन का टारगेट दिया था इससे जो पहले मैचेज हुए है मॉमबई इंडियंस की टीम ने केकियार की टीम को जहां पर 152 रन का टारगेट दिया था और केकियार की टीम ने सेकिंड इनिंग में अपनी जहे दोस्तों दूसरी इनिंग में यहाँ पर केकियार की टीम ने 142 रन बना कर 142 रन बना कर यहाँ पर इनको शिकस कर जहे दोस्तों वो सामने करना पड़ा था और 10 रन से इनको शिकस हुई थी यहाँ पर केकियार की टीम को स्कोर ये वग पांच रन बगिए विकर्ट upon के नुकसान पर एक ऐसारा एक गेरन का गेम कभेव तक बना कुल चुका यहां पर क्विंटन डी को́क एक गेरन चामना करने काम्याब सिफफर स्कौर रोहिद श॥र्मा ने चे का सामना किया जहाँ पर पांच रन बना कर इसकी कृस्ट पर माजूद है वरन चेगरबोथी इस और की अगली गेन इसको कहल लिया है दोसों यहाँ पर रोच रमने सिंगल के लिए सिंगल मिलेगा यहाँ पर इस गेन पर लेकिन यहाँ पर फिल्डर के अची कोशिश और यहाँ पर मुंबई इंडिन की टीम का चेह रन पर पहुंचा एक अशारिया दो गेंडों का गेम हो चुका है जहां पर अब तक कुइंटन डी कोक ने एक गेंड का सामना किया अब तक कोई स्कूर बनाने में काम्याब ने हुए हैं वही चर्मा की बात करें जो कमाल के बल्ले कुइंटन डी कोक जिन्हों ने अब तक एक गेंड का सामना किया और अब तक कोई रन बनाने में काम्याब ने हुए हैं रोही चर्मा की बात करें तो आठ गेंडों पर छे रन बना कर इसो क्रीस पर मौजूद हैं और 75 स्ट्राइक के साथ बैटिंग कर रहे हैं कुइंटन काउक लफ्ट हंड बäत्समें और काफी तज्रीब कार पलेयर हैं दोस्तों यहाँ पर कुइंटन डी कॉखक और इस वड़क जे दोस्तों काफी यहाँ पर डेंजियरस पलेयर है कुइंटन डी कॉखक अगर यह ज्याद देर तक करीश पर कारी तो के के आर की टीम के लिए जए दोस्तों यहाँ पर मुश्किल खड़ी कर सकता है क्योंकि क्विंटन डी कॉक जए दोस्तों अगर ये तीस रन से ज़्यादा बना डाले तो पिर जए दोस्तों ये एक बड़ी इनिंग केल सकते हैं और अगर तीस रन से पहले आउट हुएं तो फिर यहाँ पर आप समझ इस और की अगली गेन मिस्स कर दिया कुटने लगे इस गेन पर रॉन हासिल होगा इस गेन को कहला है एक रंड हासिल होगा एक रंज की मजद से स्कोर यहां पर बड़ता हुआ मुंबाइ अंडियन्स की टीम का आट रॉन एक अशार यार पांच केंदो का गेम होचका इस और की अगली गेम सामने करने के लिए है रोहिद शर्मा रोहिद शर्मा यहां पर इस और की अगली गेम का सामने करेंगे रहिच चरिमा इस और की लास्ट डिलिवरी डालने कि ले जाएंगे सामने करेंगे इस और की लास्ट डिलिवरी का रहिच चरिमा जो इस रख पर साथ रन बनाए हैं और इस और में सिर्फ चार रन वरन चकरवर्थी जए दोसों नोंने अब तक यहां पर दिये हैं और देखना होगा कि अगला वर यहां पर किसको मिलता है और वो किस प्रकार की बॉलिंग करते हैं क्योंकि यह दोनों अगर पावर प्ले में मुझे लग करके चार रन दे कर कोई विकेट हासिल नहीं किये लास्ट दोनों मैचेस की बात करें दोस्तों लास्ट फाइफ मैचेस की बात करें तो मॉंबई इंडियन्स की टीम ने लास्ट फाइफ मैचेस में सिर्फ मॉंबई इंडियन्स की टीम ने दो मैचेस विन किये हैं और बाक तेकना होगा इस स्पीच पर आज मॉंबई एंडियन्स की टीम फाते रहती है यहां पर क्यक्यार की टीम यहां पर बॉलिंग करने के लिए चुके हैं सुने लाराएन जो कमाल की स्पिन बॉलर है दोस्तो इसक सुने लाराएन आचुके हैं सोर की पहली गेम सामने करेंगे रो बोशारिया एक गेन का गेम हो चुका है यहां पर रोहिद शर्मा और कुंटन डी को कुछ चाहिए कि पावर प्ले का बरपूर फाइदा उठाए और एक बाड़ा टोटल स्कोर जे दोस्तों वो बना कर दिया अगर पावर प्ले का यहां पर तो थोड़े मुश्किल नजर आते लेकिन विकेट बचाना बहुत ही लाजिमी है इस और की अगली डिलिवरी डालने के लिए तयार है सामना करेंगे इस और की अगली डिलिवरी का कुंटन डी कोक स्ट्राइक पर मौजूद देखना होगा तो क्या लगता है आपसे भी दोस्तों को मुझाबला कौन सी टीम यहां पर विन करेंगी जल्दी से कमेंट करके अपने राइक इसार कीजिए दोस्तों क्रिवरी किया लगता है अगली डिलिवरी यार खोब सुराच्छो का रोहेच्छा मागी बैट से लगिये शोहर्ड जो सिद्ध रान कोले हो एक्षो स्ट्राइक रेट रेट रेखेचन और थत खुब बेशी मेरे खिलते पारें नी ना राएन के बैटल अभुष्षो ही आम रहा देखते पाच्छी काचा काच्छी आचेन अंदर रासेल फिल्डिंग कोच्छेन तीनी ओवर एर पड़ोबुर्ती बॉल निये जाचेन स्विल ना राएन ओवर दो विकेट ही रही ते जोनो स्टम्पेर मोद्धे पूल को शोट तेने खेले चेन पिक अप बॉला जाए बॉल गाचे शिश्पुर्जन दो काव कोरना दिये गयाप पे चेन चार आके बाड़े इधरने शोट खेलते रही चरमा शिद्ध अस्तो आके बाड़े तीनी जाएगाई दाड़िये थाक बेन एक टु स्लो बॉल्टा हेलो एबवं तिनी देखलेन शेही बॉल्टार नीचे बैट दिये आघात कोलेन जोरे शोंगे एबवेट टेने तिनी चार्च है प्रुचूर हाका ते पारें जेतु पावपले चोल छे वही जाएगा ठाक्टे ग्याप तिनी देखा चेन काव कॉर्णर वाएड लॉइड लॉइड शेही जाएगा दिये आर्वएक्ट बाउन्डरी तीनी हाका लेन ता दितियो बाउन